दोस्तों नमस्कार, आप सभी तमाम दोस्तों का स्वागत और अभिनंदन है एक बार फिर से। आप देख रहे हैं amethiblognews। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ कि जितने भी वैक्सीनेटर सहायक हैं उनकी जो है समस्या हल हो चुकी है और उनकी सैलरी जो है दोस्तों बढ़ चुकी है। तो क्या है नई सैलरी 2022 में, आइए इसी पर हम आप लोगों को ये वीडियो देते हैं। आप देख सकते हैं पेपर कटिंग में छोटा छोटा, लेकिन उसको हम पूरा पढ़ के आप लोगों को बता रहे हैं। लेकिन दोस्तों दो तीन चीज़ें आप लोग सुन लीजिए। सबसे पहले आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि बहुत सारे वैक्सीनेटर लगातार संघर्ष कर रहे थे, इसका ये फल है कि उनका जो अब मानदेय मिलेगा वो बढ़ करके मिलेगा। तो क्या है नया मानदेय 2022 में, इसी वीडियो पर हम विचार करेंगे और उसमें आप लोगों को सारी बातें हम क्लियर करेंगे कि अब 2022 से वैक्सीनेटर सहायकों को कितना मिलेगा और भी जो विभाग है उनको कितनी रुपए जो है दिए जाएंगे। तो दोस्तों हम वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप को वीडियो लगे कि वीडियो में दम है और वीडियो अच्छा है तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। बाद में वीडियो को चाहे आप सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने से ये होता है कि आप लगातार जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आपके पास पहुंच जाता है, तो इससे आपको तरह तरह की जानकारियां तुरंत चैनल के माध्यम से मिलती रहती हैं जो वीडियो अपलोड होते हैं। तो चलिए हम विचार कर रहे थे वैक्सीनेटर सहायकों की सैलरी को। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि छः सूत्रीय मांग जो वैक्सीनेटर सहायकों की थी वो पहले आप सुन लीजिए कि क्या थी। वैक्सीनेटर सहायकों की पहली मांग तो ये थी कि अट्ठारह हज़ार रुपये दिया जाए। दूसरी मांग ये थी कि एक लैपटॉप दिया जाए जिसमें इंटरनेट की व्यवस्था हो। तीसरी मांग ये थी कि एक प्रशिक्षण दिया जाए, क्योंकि वैक्सीनेटर सहायकों के पास में कोई भी प्रकार का प्रशिक्षण नहीं दिया जाता और ऐसे ही उनको काम में ले लिया जाता है, जिससे काफ़ी प्रॉब्लम भी आई थी शुरुआत में, कान पकने से लेकर के बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा और उसका जो है प्रॉब्लम जो है वैक्सीनेटर सहायकों के माथे ही झेल जाता है। तो दोस्तों वैक्सीनेटर सहायकों की तीसरी मांग ये थी कि उनका जो प्रशिक्षण दिया जाए जिससे उनको काम करने में आसानी हो। तथा वैक्सीनेटर सहायकों की चौथी मांग ये थी कि उनको बीमा सुरक्षा दिया जाए, दस लाख रुपए तक का बीमा, ताकि अगर उनको काम करते वक्त चोट लग जाती है या फिर किसी भी प्रकार का हादसा हो जाता है तो इससे उनको जो है कुछ राहत प्रदान हो सके। तो वैक्सीनेटर सहायकों की ये कुछ विशेष मांगे थी, जिसमें पहली मांग पर हम विचार करेंगे। पहली मांग थी अट्ठारह हज़ार रुपये। तो सरकार ने अट्ठारह हज़ार रुपये तो नहीं दिया, लेकिन इसको जो है बढ़ा दिया है। तो दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि कितने रुपए सैलरी बढ़ी है, तो इसी मैटर पर हमारा ये वीडियो है, लास्ट तक देखिए। वीडियो दो मिनट का वीडियो होने वाला है और हम आप लोगों को पूरी बातें इसी वीडियो में कंफर्म कर देंगे कि क्या हुआ है। दरअसल पशुपालन विभाग में बैठक के बाद ये फैसला आया है और क्योंकि बहुत दिनों से वैक्सीनेटर सहायक के समस साथ में जो है जो वेटनरी के हैं वो भी इसमें डॉक्टर्स वगैरह हैं वो भी लगातार संघर्ष कर रहे थे, क्योंकि वेटनरी के डॉक्टर्स जो हैं उनका भी धरना प्रदर्शन चल रहा था।
तो इस तरह से क्या हुआ कि डिसीज़न जो है एक लिया गया है और वही डिसीज़न हम आप लोगों को बताएँगे कि क्या है। तो बने रहिए आप वीडियो में लास्ट तक, तभी आपको जानकारियाँ मिलेंगी, क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में ही हम बताएँगे आपको। और तो दोस्तों, एक जो नियम आया है वो बहुत ही अच्छा नियम है वैक्सीनेटर सहायकों के लिए। चलिए अब आप हमको बताते हैं हम एक एक करके कि क्या जो है आया है। तो वैक्सीनेटर सहायकों को जैसे पहले की साढ़े तीन सौ साढ़े तीन रुपये के हिसाब से दिया जाता था पर पशु के हिसाब से, तो उसको बढ़ा करके अब क्या किया गया है कि अब वैक्सीनेटर सहायकों को दस रुपये मिलना शुरू हो गया है, लेकिन उससे भी वैक्सीनेटर सहायकों की संतुष्टि नहीं हुई। तो दोस्तों आइए अब हम पूरी बातें बता रहे हैं। तो इसके बाद वैक्सीनेटर सहायकों ने फिर से धरना प्रदर्शन करना शुरू कर दिया और इसका जो खाम मतलब सरकार को जो है इसका खामियाजा ये उठाना पड़ा कि सही तरीके से वैक्सीनेटर सहायकों ने काम नहीं किया, तो जो सरकार की योजना थी वो सही से चल नहीं पाई। तो इसीलिए वैक्सीनेटर सहायकों को एक बार फिर से विचार किया गया है। और ये क्या है, क्योंकि ये मुद्दा जो है बहुत ही ज़्यादा संगीन होता चला जा रहा है। इसमें छियासी हज़ार वैक्सीनेटर सहायक हैं और वो पूरे उत्तर प्रदेश में ही हैं, तो लगभग लाखों की संख्या में वैक्सीनेटर सहायकों की भर्ती हुई थी। तो सरकार को इलेक्शन से पहले इस पर सोचना चाहिए और अब जो नया मानदेय मिलेगा उसी के बारे में हम आप लोगों को बता रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, बताते हैं क्या है नया मानदेय।
है। दोस्तों, जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, सुन पा रहे हैं, दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक खुशखबरी बताने के लिए आज ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, बहुत सारे विभागों में कर्मियों का मानदेय जो है बढ़ चुका है। आप किस विभाग से हैं आप देख लीजिएगा। अगर आप जिस विभाग से हैं आप अपना विभाग का जो है जान सकते हैं। मैंने जो है एक एक करके सबको बताया है, साथ में और भी लिस्ट इतने के बाद भी है तो वो भी मैं आप लोगों से बताऊंगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक। और आप जो सरकार द्वारा नया मानदेय जो घोषित किया गया है, लोग अब दिया जाएगा कर्मचारियों को, उसके बारे में ही हमारा ये वीडियो है। तो आपको मैं पूरी लिस्ट दिखा रहा हूँ, ये तो दिख रहा है जो स्क्रीन पर, इसके अलावा भी और है। तो चलिए एक एक करके मैं पूरा आप लोगों को बताने का प्रयास करता हूँ। तो आप जिस विभाग से हैं आप अपना देख लीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि कर्मियों का 2022 से अब जो मानदेय मिलेगा वो बढ़ कर के मिलेगा। इसमें कर्मियों की संख्या, मानदेय वृद्धि सब कुछ मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं आशा कार्यकर्ता, इनकी संख्या जो है वो एक लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ बयासी है। और अब इनको प्रतिदिन के हिसाब से जो इनकी वृद्धि हुई है वो अब इनकी वृद्धि हुई है सात सौ पचास रुपये की।
दूसरा है आशा संगिनी, इसमें जो है आठ हज़ार तेरह जो है है संख्या सात सौ पचास रुपये अब इनको और बढ़ के मिलेगा। और तीसरे नंबर पर आता है आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का, तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की संख्या जो है वो है एक लाख सड़सठ हज़ार चार सौ निन्यानवे और इनकी सैलरी में अब पाँच सौ रुपये की वृद्धि हो गई है। और उसके बाद आते हैं मिनी कार आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, इनकी संख्या है बाईस हज़ार दो सौ नब्बे, इनके भी मानदेय में वृद्धि हुई है और ये हुई है पाँच सौ रुपये की। तीसरे में आती है आंगनबाड़ी सहायिका एक लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ निन्यानवे और इनकी संख्या है और इनकी जो सैलरी में बढ़ोतरी हुई है वो हुई है दो सौ पचास रुपये की। और उसके बाद फिर आता है शिक्षा मित्रों का स्थान और शिक्षा मित्रों की संख्या है इस समय एक लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ चार और इनकी जो मानदेय है उसमें वृद्धि जो हुई है वो दो हज़ार रुपये की हुई है पूरा। और अल्पकालीन अनुदेशक की जो भर्ती है, यानी कि जो कुछ समय के लिए जो रखे गए थे कर्मचारी, उनमें जो है उनकी संख्या थी इकतालीस हज़ार तीन सौ सात और इनमें भी दो हज़ार रुपये की वृद्धि की गई है। एम डी एम की जो भर्ती हुई थी तीन लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ उन्नीस, इनकी जो है बढ़ोतरी पाँच सौ।
तो अब इन सभी विभागों में बढ़कर के सैलरी दोस्तों आएगी और
और भी हमारे पास बहुत बड़ी लिस्ट है, वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है और ज़्यादा बड़ा वीडियो अपलोड करने में प्रॉब्लम आती है, इसलिए और जो अगली लिस्ट है उसको मैं अगले वीडियो में इसका सेकंड पार्ट अपलोड करूंगा, जिसमें वैक्सीनेटर सहायकों से लेकर के पशुपालन विभाग के जो कर्मचारी हैं उनकी भी सैलरी के बारे में भी बात बताएंगे। तो दोस्तों हमारे दूसरे वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। इस वीडियो में आप लोगों के लिए इतना ही। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और जानकारी अच्छी लगी होगी। अगले वीडियो में हम आप लोगों से मिलते हैं। इस वीडियो में दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।